हेलो एवरीवन, मैं Dr Sonam स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको मेलास्मा, जो काले धब्बे की बीमारी होती है, उसके बारे में बताने वाली हूँ। उसके क्या-क्या कारण होते हैं और इसका इलाज कैसे किया जा सकता है, उसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। अगर आप लोगों को मेरे बताए हुए टॉपिक पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेलास्मा क्या होता है? मेलास्मा में काले-काले धब्बे हो जाते हैं चेहरे के ऊपर, जैसे कि गालों में, नाक के ऊपर, माथे में और अपर लिप के एरिया में, कभी-कभी नेक पे और हाथों पे भी देखा जाता है। ये इंडियन पॉपुलेशन में काफ़ी कॉमन होता है और ये फीमेल्स में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो शुरू में ये एक बहुत हल्का सा एक काले दाग की तरह दिखता है गाल के ऊपर, फिर टाइम के अनुसार ये थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और थोड़ा बढ़ने लगता है। तो ये होता क्यों है? इसका एग्जैक्ट कारण आज तक नहीं पता चला है, लेकिन बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स हैं जिसके कारण से ये होता है। जैसे कि जेनेटिक फैक्टर्स, अगर आपके परिवार में किसी को मेलास्मा की बीमारी है तो आप में भी ये होने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। देखा गया है कि 48% लोगों में जिनको मेलास्मा होता है, उनके कोई परिवार के सदस्य को भी ये मेलास्मा की बीमारी होती है। इसके अलावा धूप में ज़्यादा जाने की वजह से, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की वजह से भी ये मेलास्मा ज़्यादा देखा जाता है। तो धूप में और समर्स में ये ज़्यादा डार्क हो जाता है और धूप से जितना आप बचोगे उतना ये कम दिखने लगता है। इसके अलावा इसमें हार्मोन का भी इफ़ेक्ट माना जाता है, जैसे कि प्रेगनेंसी के बाद ये मेलास्मा ज़्यादा देखने को मिलता है और किसी-किसी फीमेल्स में कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का सेवन करने के बाद ये ज़्यादा दिखने लगता है। इसके अलावा और रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो ज़्यादा कॉमन नहीं होते हैं, जैसे कि थायराइड के ऊपर चढ़ाव और एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स का इंटेक या मेंटल स्ट्रेस की वजह से भी उसके बाद भी देखे जाते हैं। और कुछ कॉस्मेटिक्स अपने चेहरे में लगाना, जैसे कि अगर कुछ फ्रेगनेंस वाली क्रीम्स आप अपने फेस पे लगाते हो तो उसके रिएक्शंस की वजह से भी ये मेलास्मा दिखने लगते हैं। ये फीमेल्स में ज़्यादा देखे जाते हैं और मेल्स में कम, लेकिन वो मेल्स जो अपने फेस पे सरसों का तेल लगाते हैं उसके बाद उनका धूप में जाना रहता है, उसमें ज़्यादा देखा जाता है। तो मेलास्मा के क्या-क्या टाइप्स होते हैं? ये मेनली थ्री टाइप्स के होते हैं, एपिडर्मल, डर्मल और मिक्स्ड।
एपिडर्मल का मतलब ये है कि जो काले दाग होते हैं, जो मेलानिन होता है, वो सिर्फ स्किन के ऊपरी हिस्से में है। और डर्मल मेलास्मा मतलब कि जो ब्लैक पिगमेंट होता है वो स्किन के थोड़े नीचे के हिस्से में है, जो कि डर्मिस में है। और मिक्स्ड मतलब कि जो ये ब्लैक pigmentation है दोनों एपिडर्मल और डर्मल ऊपर और नीचों के हिस्सों में है। ये पता करना ज़रूरी रहता है कि आपका मेलास्मा कौन से प्रकार का है, क्योंकि जो एपिडर्मल मेलास्मा रहता है जिसमें सिर्फ पिगमेंट ऊपर के हिस्से में रहता है, वो दवाइयाँ लगाने के बाद उसका अच्छा असर रहता है। लेकिन जो डर्मल मेलास्मा होता है उसको ट्रीट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। तो ये मेलास्मा को हम कैसे ट्रीट करते हैं, ये पता होना चाहिए कि मेलास्मा का बहुत लंबे समय के लिए इलाज चलता है और एक डर्मेटोलॉजिस्ट को लॉन्ग treatment प्लान बनाना होता है। ऐसा नहीं होता कि आपने एक बार कोई क्रीम लगाई, कुछ दवाई खा ली या ये मेलास्मा हमेशा के लिए चला जाए, बिल्कुल नहीं। आपको इसके लिए लंबे समय के लिए दवाई करनी पड़ती है। तो इसमें हम पहले तो पूरा हिस्ट्री जानने की कोशिश करते हैं कि आपको किस वजह से ये हुआ है, या फिर आप कोई कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स तो नहीं ले रहे हो, या कुछ खुशबूदार चीज़ें अपने फेस पर तो नहीं लगा रहे हो, उन सब के बारे में जानकारी लेते हैं। उसके बाद हम दवाई शुरू करते हैं। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट होता है सन प्रोटेक्शन। आपको धूप से बचना बहुत ज़रूरी रहता है। तो आप जब भी बाहर धूप में जाएं तो अम्ब्रेला लेकर जाएं या उसके अलावा गॉगल्स पहन सकते हो जो आपके चीक्स के एरिया को भी थोड़ा कवर करे, और फुल स्लीव्स के कपड़े पहनिए ताकि आप जितना हो सके उतना धूप से बच सकें। फिर आपको हमेशा सनस्क्रीन का प्रयोग करना है, ये बहुत ज़रूरी है। ये जो आप सनस्क्रीन यूज़ करते हो वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम का होना चाहिए, मतलब कि ये दोनों आपको यूवीए एंड यूवीबी की किरणों से बचना चाहिए। तो आप ये सनस्क्रीन अपने पूरे चेहरे पे और नेक पे इसको लगा सकते हैं। और ये सनस्क्रीन आप हर दो-दो घंटे में फिर से रिपीट करोगे। सिर्फ एक बार सनस्क्रीन लगाने से आपको पूरी प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी। तो अगर आपको बाहर जाने का काम रहता है या धूप में ज़्यादा रहने का काम रहता है तो आप ये सनस्क्रीन अपने साथ ही लेके चलें और दो-दो घंटे में अपने फेस पे लगाते रहिए। ये करना बहुत ज़रूरी रहता है। जब तक आप धूप से नहीं बचोगे और नियमित रूप से सनस्क्रीन नहीं लगाओगे तब तक आपको ये काले धब्बों में ज़्यादा परिवर्तन नहीं दिखेगा। जिनकी थोड़ी ऑयली स्किन होती है वो सनस्क्रीन लगाने से थोड़ा डरते हैं।
उनको लगता है कि सनस्क्रीन लगाने के बाद उनका फेस और ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है और उसमें एक्ने आने लगते हैं। तो इसके लिए आपको जेल वाले सनस्क्रीन्स यूज़ करने चाहिए। अगर आप हर रोज़ मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ करते हो तो ज़रूर ध्यान रखना कि आप पहले सनस्क्रीन लगाएं और उसके बाद उसके ऊपर ही प्राइमर और फाउंडेशन लगाएं ताकि आपको प्रोटेक्शन भी मिले। जिन लोगों के एक्ने होते हैं वो हमेशा डरते हैं सनस्क्रीन यूज़ करने से, क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो सनस्क्रीन लगाएंगे तो स्किन और ऑयली हो जाएगी, लेकिन ये गलत है। अगर आपके एक्ने हैं तो आपको सनस्क्रीन लगाने की ज़रूरत और ज़्यादा है, क्योंकि जिनके एक्ने होते हैं वो जब धूप में जाते हैं तो फेस काला पड़ने का चांस और ज़्यादा हो जाता है। तो जब भी एक्ने जाएंगे तो आपके काले धब्बे छोड़कर जाएंगे। तो अगर आप रेगुलर सनस्क्रीन यूज़ करोगे तो ये काले धब्बे छूटने के चांसेस कम हो जाते हैं। सनस्क्रीन के अलावा और एक असरदार क्रीम होती है हाइड्रोक्विनोन क्रीम्स। तो हाइड्रोक्विनोन स्किन में जो काले धब्बे होते हैं उसको कम करता है और ये मेलानिन प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है। हाइड्रोक्विनोन एक से चार प्रतिशत कंसंट्रेशन में डर्मेटोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं। इस क्रीम को छोटी सी मात्रा में जहाँ-जहाँ काले धब्बे हैं वहाँ-वहाँ लगाना होता है रात को। और आप याद रखिएगा कि हमेशा हाइड्रोक्विनोन एक डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। एक ट्रिपल कॉम्बिनेशन करके क्रीम आती है जो कि काफ़ी असरदार होती है मेलास्मा को कम करने में। ये ट्रिपल कॉम्बिनेशन में होता है हाइड्रोक्विनोन, ट्रिटिनोइन एंड एक माइल्ड स्टेरॉयड प्रेजेंट होते हैं। तो हाइड्रोक्विनोन जो स्किन में मेलानिन बनता है उसको कम करता है। ट्रिटिनोइन जो स्किन का ऊपर वाला हिस्सा होता है उसको उतारता है ताकि हाइड्रोक्विनोन का असर थोड़ा और बेहतर हो सके। और स्टेरॉयड जो हाइड्रोक्विनोन और ट्रिटिनोइन की वजह से इरिटेशन हो सकती है, जो जलन हो सकती है, उसको कम करता है। लेकिन ये क्रीम डर्मेटोलॉजिस्ट सिर्फ एक से दो महीने के लिए इस्तेमाल करने के लिए देते हैं। अगर इसको आप लंबे समय के लिए इस्तेमाल करते हो तो इसमें से जो स्टेरॉयड के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो दिखने लगते हैं, जैसे कि स्किन थोड़ी पतली हो जाती है और उसमें सफ़ेद धब्बे दिखने लग जाते हैं। इसीलिए आप याद रखना कि ये ट्रिपल कॉम्बिनेशन क्रीम आपको सिर्फ एक से दो महीने के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए और हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही इस्तेमाल करना चाहिए।
एक बार आपके मेलास्मा थोड़ा सा लाइट हो जाए, उसके बाद डर्मेटोलॉजिस्ट आपको मेंटेनेंस क्रीम्स देते हैं, जिसमें होता है arbutin, kojic acid, liquorice extract और एजेलिक एसिड। ये तत्व आप लंबे समय तक के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डर्मेटोलॉजिस्ट ग्लाइकोलिक एसिड वाली क्रीम्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्लाइकोलिक एसिड यूजुअली एक से दो प्रतिशत कंसंट्रेशन में यूज़ करते हैं। इसको हर रोज़ रात को आप काले धब्बे वाले एरिया में लगा सकते हो। हायर कंसंट्रेशन वाले ग्लाइकोलिक एसिड जैसे कि छः परसेंट और दस परसेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हायर कंसंट्रेशन वाली ग्लाइकोलिक एसिड सिर्फ हफ्ते में एक या दो बार ही इस्तेमाल करना होता है। अगर आपके चेहरे का रंग डार्क है तो याद रखिए कि आप हमेशा लो कंसंट्रेशन वाले ग्लाइकोलिक एसिड का ही इस्तेमाल करें, वरना पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपरपिगमेंटेशन होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपरपिगमेंटेशन का मतलब कि जब भी स्किन में कोई चोट पहुंचती है तो स्किन और ज़्यादा डार्क और पिगमेंट बनाने लगती है, तो इसीलिए ये काले धब्बे और ज़्यादा प्रोमिनेंट हो सकते हैं। आप याद रखिए कि अगर आपका स्किन का कलर अगर थोड़ा डार्क है तो आप हमेशा लो कंसंट्रेशन वाला ग्लाइकोलिक एसिड का क्रीम ही इस्तेमाल करें। और जब भी आप ग्लाइकोलिक एसिड वाली क्रीम इस्तेमाल करते हो तो दिन में सनस्क्रीन का उपयोग बहुत ज़रूरी है। अगर रात को ग्लाइकोलिक एसिड लगाते हो तो दिन में आप ज़रूर सनस्क्रीन लगाएं। क्रीम्स के अलावा केमिकल पील्स भी कर सकते हैं। ये केमिकल पील्स त्वचा के ऊपर वाले हिस्सों को उतारता है और यूजुअली ग्लाइकोलिक एसिड पील का इस्तेमाल करते हैं। ये 50% glycolic acid peel dermatologist use करते हैं। ये केमिकल पील डर्मेटोलॉजिस्ट दो हफ्ते में या महीने में एक बार करते हैं। तो ग्लाइकोलिक एसिड के अलावा डर्मेटोलॉजिस्ट ट्रेटिनॉइन पील या जैसनर्स पील या टीसीए पील का यूज़ भी करते हैं। जिनका थोड़ा सा डार्क स्किन टोन रहता है उनमें केमिकल पील्स बहुत सावधानी से करना पड़ता है। डर्मेटोलॉजिस्ट हमेशा लो कंसंट्रेशन पील्स से ही शुरू करते हैं, क्योंकि इनमें पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपरपिगमेंटेशन का चांसेस थोड़ा ज़्यादा होता है। इसीलिए अगर आपका डार्क स्किन है तो आप याद रखिए कि ऐसे केमिकल पील्स आप हमेशा एक स्पेशलिस्ट के पास जाके ही कराएं, क्योंकि इसको बहुत सावधानी से करना पड़ता है।
एक ऐसी ड्रग है जो बहुत पॉपुलर हो गई है मेलास्मा के treatment में, वो है tranexamic acid. Tranexamic acid tablets के तौर पे, क्रीम्स के तौर पे और इंजेक्शंस के तौर पे भी उपलब्ध है। ये टैबलेट्स डर्मेटोलॉजिस्ट पाँच एम जी से सात सौ पचास एम जी तक देते हैं। हर रोज़ तीन से छः महीने के लिए देते हैं। इसका रेगुलर सेवन के बाद आपको एक महीने के बाद ये आपके काले धब्बे में थोड़ा सा परिवर्तन दिखने लगेगा। ये ट्रेनेक्सामिक एसिड हमारी स्किन में जो भी मेलानिन होता है उसको रिड्यूस करता है, लेकिन आप में या आपके परिवार में किसी सदस्य को नसों में खून जमने की परेशानी है, जिसको बोलते हैं थ्रोम्बोएम्बोलिक डिजीज़, या हार्ट अटैक हुआ है, तो डर्मेटोलॉजिस्ट ये दवाई नहीं देते हैं। ऐसी कंडीशंस में डर्मेटोलॉजिस्ट ये दवाई अवॉइड करते हैं। तो ट्रेनेक्सामिक एसिड का असर भी अच्छा माना गया है, लेकिन ये बस तीन से छः महीने के लिए दे सकते हैं। तो ट्रेनेक्सामिक एसिड आपके मेलास्मा को एकदम जड़ से सही नहीं करेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि थोड़े समय के लिए आपके मेलास्मा को थोड़ा हल्का कर सकता है। ट्रेनेक्सामिक एसिड क्रीम फॉर्मुलेशंस में भी अवेलेबल है, लेकिन ये ज़्यादा असरदार नहीं माना जाता। तो अगर ये क्रीम्स लगाने के बाद, केमिकल पील्स करने के बाद और ट्रेनेक्सामिक एसिड के बाद भी आपके मेलास्मा में ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता तो डर्मेटोलॉजिस्ट लेज़र्स भी कर सकते हैं। मेलास्मा में बहुत सावधानी से लेज़र treatment यूज़ करना पड़ता है। जनरली डर्मेटोलॉजिस्ट लेज़र के लिए प्रेफर नहीं करते हैं, क्योंकि देखा गया है कि लेज़र के बाद ये काले धब्बे और ज़्यादा गाढ़े हो जाते हैं या कहीं-कहीं सफ़ेद धब्बे भी दिखने लगते हैं। इसीलिए बहुत सोच समझ के और सारे रिस्क को देखने के बाद ही डर्मेटोलॉजिस्ट लेज़र का यूज़ करते हैं। मेलास्मा में Q switched N D Y A G laser और फ्रैक्शनल सी ओ टू लेज़र का प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है। ये लेज़र का सेशन आपको हर महीने एक बार या छः हफ्ते में एक बार दिया जाता है। इसको आपको चार से छः महीने के लिए लेना पड़ सकता है। इससे कितना असर आएगा और कितने हद तक ये धब्बे हल्के होंगे, ये बताना मुश्किल है। इसीलिए जिनका डार्क स्किन टोन रहता है उनमें डर्मेटोलॉजिस्ट पहले टेस्ट पैच करते हैं। एक छोटे से एरिया में डर्मेटोलॉजिस्ट लेज़र देके देखते हैं कि उसका कैसा असर आया है, फिर जाके डर्मेटोलॉजिस्ट पूरे चेहरे को ट्रीट करते हैं। आप जब लेज़र ले रहे हो तो धूप से बचना और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो याद रखिए, मेलास्मा का लंबे समय तक treatment करना पड़ता है।
बस एक बार आपने क्रीम लगा लिया और छोड़ दिया तो इसमें इतना असर नहीं आएगा और अपने लाइफस्टाइल में भी परिवर्तन लाने पड़ेंगे। आपको स्ट्रिक्टली एकदम धूप से बचना पड़ेगा। तो ये था डिटेल वीडियो melasma के ऊपर। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको कुछ सीखने को मिला। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you.